मैंने बचपन में ही तुम्हारा नाम अपने दिल पे लिख दिया था।
मुझे दरगाह की रानी नहीं बल्कि तुम इस गांव का बेटा बनकर रहने का वचन दो।
ये अड़चन वो अपने नाम के साथ ही लेकर आया है।
दोस्तों, इंडियन फिल्मों के साथ सबसे बड़ी दिक्कत यही होती है कि ट्रेलर काटते वक्त फिल्म की कहानी आसानी से समझ आ जाती है। क्या दिखाना है, क्या छुपाना है, इसमें फिल्म के मेकर्स अक्सर फेल हो जाते हैं। लेकिन फिर आया नेपाली फिल्म Prem Geet 3 का ट्रेलर। पूरे तीन मिनट ध्यान लगा के देखने के बाद भी किस बारे में है, इसकी कहानी क्या होगी, कुछ समझ नहीं आया। बॉस, इसको कहते हैं एक परफेक्ट ट्रेलर। जितनी बार देखो उतनी बार कुछ नया मिल जाता है। दिमाग का असली टेस्ट लेने वाली फिल्म होगी ये। पूरी स्टोरी रिवील करना तो दूर, ट्रेलर ने इतने सारे सवाल छोड़ दिए हैं ना कि जिनका जवाब ढूंढने के लिए आज इसी वक्त फिल्म देखने का मन करने लगेगा किसी का भी। विजुअल्स देखे आपने, एनिमेशन और रियल दोनों, बाप रे, बिल्कुल इंटरनेशनल वाइब्स आ रहे हैं। थ्री डी प्रिंट लेटर में देखने के बाद सच में मजा आ जाएगा। हेंस प्रूव्ड, अगर डायरेक्टर का विजन सॉलिड है ना तो दोस्त अच्छे वीएफएक्स के लिए फिल्म को 500-600 करोड़ रुपए के बजट की जरूरत नहीं पड़ती। फिल्म को दिखाना आना चाहिए बस। जिस तरीके से तीन मिनट ट्रेलर को डायरेक्ट किया गया है, ऐसा लगता है हम किसी दूसरी दुनिया में चले गए हैं। सब कुछ बिल्कुल रियल फील होता है, जैसे हम खुद स्क्रीन के पीछे हो। फिल्म स्टाइल एकदम यूनिक लग रहा है। एक तरफ तो सस्पेंस और मिस्ट्री है तो दूसरी तरफ एक्शन वाली फीलिंग भी आ रही है। कंप्लीट पैकेज है, कोई शिकायत का मौका नहीं छोड़ा। चेतन गुरुंग और संतोष सेन जी जो ये फिल्म बना रहे हैं, ये बहुत चालाक डायरेक्टर हैं। स्पेशली सस्पेंस क्रिएट करने में ये चैंपियन हैं। बात करें दोस्तों फिल्म Prem Geet 3 के बारे में, तो Prem Geet 3 फिल्म की मुख्य भूमिका में Pradeep Khadka और ब्यूटीफुल क्रिस्टीना गुरंग को दिखाया गया है। इसके अलावा इस फिल्म में और भी कई कलाकार शामिल हैं। दोस्तों, Pradeep Khadka की Prem Geet 3 काफी लोकप्रिय और नेपाली फिल्म है। Prem Geet 3 फिल्म में क्रिस्टीना गुरंग ने अहम भूमिका निभाई है। Prem Geet 3 फिल्म 23 सितंबर 2022 को रिलीज होगी। Prem Geet 3 फिल्म के अभिनेता Pradeep Khadka के फैंस इस फिल्म को खूब पसंद कर रहे हैं। Prem Geet 3 एक हिंदी ड्रामा मूवी है जिसे काफी लोग पसंद कर रहे हैं। Prem Geet 3 फिल्म के अभिनेता Pradeep Khadka और क्रिस्टीना गुरंग है, जिन्होंने Prem Geet 3 फिल्म में बेहतरीन काम किया है। तो दोस्तों, आपको इस फिल्म का ट्रेलर कैसा लगा और ये फिल्म इंडियन बॉक्स ऑफिस पर क्या कमाल दिखा पाएगी और एक ब्लॉकबस्टर मूवी साबित होगी या नहीं, हमें अपनी राय कमेंट करना बिल्कुल ना भूलिएगा। नमस्कार दोस्तों।
आने वाला हर युग तुम्हारा और मेरा युग होगा, प्रेम और गीत का युग।